नमस्कार, श्रद्धा टेस्ट गार्डनिंग में आपका स्वागत है। दोस्तों, अक्सर ये शिकायत रहती है लोगों में या घरों में कि आपकी तुलसी इतनी अच्छी क्यों है तुलसी जी, और हमारी तुलसी जी सूख जाती हैं ज़्यादा पानी पड़ने से। तो दोस्तों, बारिश में कई बार कंटिन्यू बरसात हुई है और अभी तीन दिन पहले कंटिन्यू हर जगह बरसात हुई है, बहुत ही ज़्यादा। फिर भी हमारी तुलसी जी बिल्कुल हरी भरी है, यहाँ तक कि बिल्कुल देखिए छोटे से पॉट में भी लगी है। और ये पुरानी तुलसी जी है, पिछले साल की, ये साल भर की हो गई, इधर अधिक है। और ये तुलसी जी अभी की लगी हुई है, मतलब एक एक डेढ़ दो माह पहले हो गई, ऐसे उगी हुई तुलसी जी, ये मैंने छोटे से पॉट में लगा दिया, तो ये भी अच्छी है। और इसी तरह ये पुरानी तुलसी जी हैं, ये भी पुरानी तुलसी जी हैं, सभी देखते होंगे इनको। तुलसी जी का पौधा शुभ और पूजनीय होता है, जब तक वो अपने आप से सूखा मुरझा ना जाए जब तक हम लोग उनको नहीं निकालते। ये पुराना तुलसी जी हैं, ये भी पुरानी है, बस अब इनकी ये जो ब्रांच सूखी है उनको तोड़ते जाते हैं और चंदन वगैरह बना लेते हैं पूजा के काम में, या कि फिर जब तुलसी पौधा लगाए तो उसी पार्ट में इनके जो है सूखे हुए ब्रांच हम डाल देते हैं जब ज़्यादा रहता है, बहुत ज़्यादा। और वैसे इनकी सूखी ब्रांच का हम बाती और चंदन, लेकिन बहुत ज़्यादा तुलसी जी हैं तो बहुत सारी ब्रांच भी निकलती हैं, तो फिर उन्हें में। और ये ऐसी ये इसमें ग्रो बैग में लगा है, ये भी पुराना तुलसी का पौधा है, ये पिछले साल का है और ये देखिए कितना घना है। इसी तरह ये देखिए छोटे से छोटे पॉट में ढेर सारी तुलसी जी हैं। बहुत सारी चाय के लिए हम लोग तोड़ते हैं, डेली का नियम है कि चाय बनती है सिर्फ एकादशी के दिन, और संडे एकादशी अमावस्या पूर्णमासी हम लोग नहीं तोड़ते हैं। और सफाई का ध्यान रखते हैं। ये अभी पत्ती झड़ी हुई है, झाड़ू लगाते रहते हैं। और ये बीच में काई, अब बारिश है तो काई लगी जाती है छत में पानी जहाँ थोड़ा सा छत खुरदरा रहता है। बाकी साफ़ सफाई का विशेष ध्यान रखें, तो इस तरह का विशेष सफाई रखें। और ये देखिए तुलसी जी का पौधा और केले जी, केले का पौधा भी कितना अच्छा लगा हुआ है, साथ में पॉट भी टूट गया है ये देखिए। और छोटा सा पॉट में ढेर सारे केले की ब्रांच निकले हैं और ये अच्छा है। तो यही राज है। पूछेंगे कि आपकी पुरानी तुलसी भी इतनी सारी लगी है, चाय को भी मिलती रहती है ढेर सारी तुलसी जी वहाँ भी लगी हैं। तो हमने कहा साफ़ सफाई का विशेष ध्यान रखें, जैसे पत्तियाँ वगैरह झड़ जाती हैं, कोई ख़राब सामान न रखें, जूता चप्पल वगैरह ना रखें, तो यही सब राज है। और मेन मिट्टी भी हम कैसे बनाते हैं, मेन उसका राज है दोस्तों। तो आइए मिट्टी हम कैसे बनाते हैं कि हमारी तुलसी जी ना बरसात पानी के कारण ख़राब होती हैं, ना ही फंगस लगता है। जैसे ज़्यादा बारिश हुई तो फंगस लग जाता है, वो भी नहीं लगा है। क्यों नहीं लगा? क्योंकि इसमें धूप लगता है और पानी नहीं रुकता। धूप कम से कम तुलसी माता को चार से पाँच घंटे का चाहिए। और ठंड में, चाहे ठंड हो चाहे गर्मी बरसात, ठंड में कोहरा से बचाएं और ज़्यादा पाला से और गर्मी में जो है दोपहर को कोई ऐसी डायरेक्ट दोपहर की धूप से बचाए तो कोई कपड़ा वगैरह लगा दे या कि फिर दीवार के ओट में रखे तुलसी जी को। तो इधर हमारी दीवार भी है, ये देखिए तो वो भी है, काफ़ी मतलब ज़्यादा है। तो आइए मिट्टी हम बनाते हैं कि मिट्टी के कारण ना गर्मी में सूखती है, ना बरसात में ख़राब होती है, ना ठंडी में ख़राब होती है। आइए मिट्टी बनाते हैं। तो फ्रेंड्स ये हमारी तुलसी जी आई हैं, इनको हम धीरे से निकालेंगे। हम पानी डाल दिए हैं तो गीली हो गई है। आइए खुरपी की मदद से। फ्रेंड्स खुरपी नहीं मिल रही, शाम हो रही है, हमने पानी डाल दिया तो इसको धीरे से ऐसे इधर डंडी डाल के या मिट्टी सहित ऐसे धीरे से हम करके ये उमाक रहे हैं। ये आ गया, ये इनकी जड़ ख़त्म नहीं हुई, बस ऐसी तुलसी जी सहित लगा देंगे। और मिट्टी हमारी बिल्कुल भुरभुरी है। तो फ्रेंड्स ये तुलसी जी हम ला लिए हैं और ये देखिए मटके में हमने होल कर लिया है। ये छोटे सी ये पूजा की एक कलसी रखी थी, महामृत्युंजय जाप हमारे यहाँ हुई थी, तो ये कलश बनाते हैं। तो ये देखिए ये, और ये मिट्टी मेरी रेडी है। हम सोचे थे चार पाँच दिन पहले लगाने के लिए, तो बारिश अभी हो गई ना, तो अभी ये गीली ही है मिट्टी। तो चलिए इसमें हम ये पत्ता रखे ले रहे हैं और ये मिट्टी हमारी बिल्कुल बनी हुई है दोस्तों। अब मेन ये मिट्टी पूरा सैंड भी मिला है और राख भी मिला दिए हैं इसमें, और हल्की फंगिसाइड मिला दिए थे। मतलब पूरी भुरभुरी मिट्टी है, सब कुछ इसमें सैंड, सड़ी हुई गोबर की खाद थोड़ा सा मिली है और पुरानी मिट्टी है तो हल्का रिचार्ज करे हैं और थोड़ा राख। अब दोस्तों इसको ये भूसी मिला लेंगे। तो ये भूसी से छोटा पॉट है, वो करते नहीं बन रहा। और थोड़ा सा भी हम नीम खली नहीं डाले थे उस समय, बहुत कम डाले थे, थोड़ा और, क्योंकि पानी गिर गया है तीन चार दिन तो फंगस थोड़ा दूर हो जाएगा और खाद का भी काम करेगी। तो हम तुलसी जी में कोई भी वो नहीं डालते हैं खाद, बस एक बार अच्छी मिट्टी बना देते हैं, फिर जो राख बचती है उसी को मैं डालती जाती हूँ, ज़्यादा नहीं, कभी कभी वो भी हरदम नहीं। कभी इतनी सारी तुलसी जी रखी, हवन की राख है तो एक दो तुलसी जी की पूजा, फिर ऐसी हवन हुई, फिर एक दो तुलसी, और पता नहीं किसी और पौधे में भी डाल देते हैं, तो कभी कभी डाल भी नहीं पाते। तो ये हमारी जो है ये धीरे धीरे डीकम्पोज हो जाती है। ये जब डीकम्पोज होती है, ये जो राइस हस्क के ये छिलके हैं, तो ये खाद का काम करते हैं, मल्चिंग का काम करते हैं, पानी मिट्टी में नमी बना के रखते हैं, उतना ही जितना हमारे पौधे को ज़रूरत होती है, उससे ज़्यादा नहीं। बाकी पानी निकाल देते हैं, पूरा होल्ड नहीं करते हैं। और तो इससे हमारी तुलसी जी मल्चिंग, खाद सब इसी से इनको मिलता रहता है और धीरे धीरे तुलसी जी हमारी बड़ी होती रहती हैं। बस यही राज है, ना इनमें फंगस लगता क्योंकि मिट्टी अच्छी है, और ना गर्मी में सूखती, और ना ठंडी में रोग लगता, ना बरसात में पानी इकट्ठा होता। जितना ज़रूरी है उतना पानी होता है, बाकी बाहर चला जाता है। तो नमस्कार दोस्तों, और धूप लगे बराबर और ठंड में डायरेक्ट ठंड की गलन ना पड़े तो बस कभी आपकी तुलसी जी मुरझाएगी नहीं। तीन तीन साल, चार चार साल पुरानी तुलसी जी हमारी यहाँ पर लगी हैं। हमको इसमें ढेर सारे ब्रांच मिल जाती हैं सूखी, जो हमारे लिए बहुत उपयोगी है। और पत्तियाँ भी मिलती है पूजा के लिए भी, चाय के लिए भी। आयुर्वेदिक प्लांट है दोस्तों। ये दो तरह की होती है, कृष्णदत्त, कृष्णा प्रिया और रामप्रिया। मतलब जो ये रामा तुलसी है, हरी वाली ये जो है, और ये वाली कृष्णा तुलसी है। तो नमस्कार दोस्तों, जानकारी अच्छी लगी हो प्लीज़ लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।